नई दिल्ली, कर्नाटक में एक बार फिर राहुल गांधी ने PM मोदी पर हमला बोला है। विधानसभा चुनाव के प्रचार के लिए तीन दिनों के दौरे पर कर्नाटक के आथनी पहुँचे राहुल ने PM मोदी पर रोजगार, भ्रष्टाचार और किसानों के मुद्दे पर चुप्पी साधे रखने का आरोप लगाया। राहुल ने वहाँ रोड शो के दौरान कहा, मोदी जी ने दो करोड़ युवाओं को रोजगार देने का वादा किया तो उन्होंने यही करके दिखाया। मोदी सरकार के भ्रष्टाचार मिटाने के वादे पर निशाना साधते हुए राहुल ने कहा, भ्रष्टाचार मिटाने का वादा भी किया था लेकिन भ्रष्टाचार कम नहीं हुआ। मोदी के भ्रष्टाचार को लेकर कांग्रेस मुख्यमंत्री सिद्धारमैया पर सवाल उठाने को लेकर हमला बोला और कहा, आपके पूर्व मुख्यमंत्री येदियुरप्पा समेत चार मंत्री जेल गए लेकिन उस पर नहीं बोलते। कांग्रेस अध्यक्ष ने राफेल डील को लेकर एक बार फिर हमला बोला और कहा, PM मोदी राफेल पर कभी एक शब्द क्यों नहीं बोलते। PNB घोटाले को लेकर PM मोदी को घेरते हुए राहुल ने कहा, NIRAV MODI बैंक के बाईस हजार करोड़ रुपए लेकर भाग जाता है लेकिन आप कहते हैं कार्रवाई होगी, आखिरकार PM की नजर के नीचे से बैंक से पैसे निकाले कैसे गए।